Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स आपके लिए लेकर आई हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। चलिए देखते हैं पहली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड्स, आप जब भी दाल बनाएं ना, आप देखते होंगे दाल आपका ऊपर की तरफ गिर जाता है, इससे पूरा कुकर और गैस ख़राब हो जाता है। तो इसके लिए एक टिप्स आप ट्राई कर सकते हो, एक हैक भी बोल सकते हो आप। टिश्यू पेपर को ले लो आप एक से दो, और इस तरीके से उसमें छोटा सा होल करके ना आप इसके ऊपर सीटी लगा के जब कुकर चढ़ाओगे ना तो आपका कुकर गंदा नहीं होगा और जो भी एक्स्ट्रा वाटर गिरेगा ना वो इस टिश्यू पेपर ने एब्जॉर्ब कर लेना है और इससे आपका जो गैस है, कुकर है, वो मेस नहीं होगा, गंदा नहीं होगा। I hope tips पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं सेकंड टिप्स की तरफ। तो फ्रेंड्स, इस तरह का डिश वॉश जेल का जो डब्बा होता है हमारे घरों में होता है और हम इसे यूज़ करके फेंक देते हैं। तो इसका बहुत अच्छा यूज़ आप कर सकते हो। इसमें आप अपना ना ऑयल रख सकते हो, जैसे कि रिफाइंड ऑयल हो गया, मस्टर्ड ऑयल हो गया, या जो भी ऑयल आप यूज़ करते हो ना इसमें डाल सकते हो। सबसे बड़ी चीज़ फ्रेंड्स, इसमें बहुत अच्छे से एकदम लिटिल क्वांटिटी में आपका ऑयल निकलता है, बहुत ज़्यादा एक्सेस नहीं गिरता है। आप मार्केट से ख़रीदने जाओगे ना तो काफ़ी कॉस्टली मिलता है इस तरह का ऑयल कंटेनर। तो ये देखिए, जैसे मैं पराठा बना रही हूँ, तो पराठा बनाने के लिए अगर आपको ऑयल वगैरह, घी वगैरह लगाना हो ना तो इससे बहुत ईजिली निकलता है। ज़रा सा आप इसमें डालेंगे ना, बहुत कम क्वांटिटी में आपको ऑयल निकलता है और फटाफट से आपके पराठे बन जाते हैं। तो बहुत ही अच्छा इसका हम इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो आप भी इस बॉटलों को जो डिश वॉश का होता है ना, इसे आप फेंकें ना और इसमें अपना ऑयल रखें और इस तरीके से उससे पराठे बनाएं या जो भी चीज़ें आपको उसमें डालनी है डाल के इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। तो ये वाली टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं इसी तरीके से अपने बॉटलों में रिफाइंड ऑयल या सरसों का तेल भर के रख लेती हूँ, जिससे कि मुझे पूज आसानी होती है। और एक कंटेनर में मैंने पूजा के लिए भी ऑयल रखा हुआ है, जिससे निकालना बहुत हैंडी हो जाता है। तो इस तरीके से आप इस बॉटल का मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हो। तो I hope आपको ये वाला आइडिया पसंद आया होगा। चलिए देखते हैं अगली टिप्स कौन सी है, और अगली टिप्स भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अच्छा लगे तो शेयर भी कर सकते हो। चलिए देखते हैं अगली टिप्स कौन सी है जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। फ्रेंड्स, अगली टिप्स है मेरी आटे को लेकर। फ्रेंड्स, हम जब भी आटा वगैरह छानते हैं तो आप देखते होंगे ना अगल बगल बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। कितना भी आप करोगे इस तरीके से पूरा मेस फैल जाता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, बहुत ईजी टिप्स है, बहुत अच्छा हैक है जो आप ट्राई कर सकते हो। आपको क्या करना है, कोई भी एक बोल ले लीजिए। बोल में आप सोचेंगे कैसे आटे को छानेंगे, बोल में तो बनेगा ही नहीं, बट इसी बोल छोटे से कंटेनर में ही हम आटे को बहुत आसानी से चला मतलब छान सकते हैं। तो आप एक ग्लास में आटा ले लीजिए और फिर छन्नी को इसके ऊपर रख के इस तरीके से आप इसको उल्टा कर दीजिए। उसके बाद कुछ नहीं करना है, आप इसे बस ग्लास को घुमाते रहिए, हिलाते रहिए। बहुत अच्छे से आपका आटा एक छोटे कंटेनर में भी छन जाता है। अगर आप कॉलेज में हैं या फिर आपके घर में ज़्यादा बर्तन नहीं हैं, आप मतलब नए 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 आपने अपनी गृहस्थी चालू की है, तो इस तरीके के छोटे छोटे हैक्स हैं ना जो बहुत ज़्यादा काम आते हैं। तो देखिए कितने अच्छे से हमने छोटे से कंटेनर में ही आटे को छान लिया है। तो ये वाला हैक ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, आप इसे ट्राई कर सकते हो। आटा छान सकते हो, बेसन छान सकते हो, कोई भी चीज़ छान सकते हो, बस एक ग्लास और छन्नी की मदद से। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, बच्चे भी इसे करने में बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे और उन्हें भी बहुत ज़्यादा ये पसंद आएगा। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की जो टिप्स है आपका फेवरेट वाला कौन सा है, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चलिए देखते हैं अगली टिप्स जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है हमारे लिए। तो चलिए फ्रेंड्स आज हम चूड़ियों से अपने बर्तन को ऑर्गेनाइज़ करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, चूड़ियों से। अपने घर में बहुत सारी इस तरह की मेटल की चूड़ियाँ होती हैं जिन्हें हम पहनते नहीं हैं और यूँ ही पड़ी रहती हैं। तो इन्हीं का यूज़ करके आज हम बनाएंगे बर्तन के लिए ऑर्गेनाइज़र। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमें क्या करना है, जितने चूड़ियाँ आपको यूज़ करनी है पाँच छः सात, उतनी चूड़ियाँ आप ले लीजिए और आपको ज़रूरत पड़ेगा धागा या फिर सेलो टेप का। आप दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हो इन्हें चिपकाने के लिए, ठीक है। और बहुत मजबूती से हमें इन्हें चिपकाना है। तो मैं फ़िलहाल सेलो टेप का इस्तेमाल कर रही हूँ और सेलो टेप के इस्तेमाल से देखिए बहुत सिंपल है, बस इस तरीके से हमें इसे लगाते जाना है। तो मैं आपको छः से छः वाला बना के दिखाऊंगी, छः चूड़ियों का यूज़ करके बना के दिखाऊंगी। आप इसका इस्तेमाल देखोगे ना तो आपको बहुत पसंद आएगा। आप बाज़ार से महंगे से महंगे ऑर्गेनाइज़र हम खरीद के लाते हैं और ये घर में पड़े बेकार चूड़ी से ही हम इसे बनाएंगे, काफ़ी सुंदर लगता है। तो चलिए सबसे बड़ी बात, हमारा जो किचन है वो ऑर्गेनाइज हो जाता है और आप इसे कहीं भी टांग सकते हो। और फ्रेंड्स ये जो ऑर्गेनाइज़र हम बनाए इसके बहुत सारे मल्टी यूज़ हैं, बट अभी तो मैं फ़िलहाल आपको बर्तन रखने का ही यूज़ करके बताऊँगी, ठीक है। तो ये देखिए चार है, पाँच छः का मैं बना के दिखा देती हूँ फटाफट से, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और ये हमारा छः का रेडी हो गया है। अब इसे आप कहीं भी हैंग कर दीजिए जहाँ भी आपको कंफर्टेबल लगे। और उसके बाद फ्रेंड्स आपके घर में जितने स्पैटुलास हैं, जितने भी बड़े बड़े आप का ये यूज़ करते हैं ना, पूड़ी छानने का, सब्जी का, दाल का, वो सारी चीज़ें आप इसमें एक लाइन से टांग सकते हो, जो देखने में भी अच्छा लगता है और ऑर्गेनाइज भी हो जाता है, आपकी आंखों के सामने होता है। तो I hope friends आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ एक लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मिलेंगे कल फिर न्यू वीडियो में, तब तक अपना अपनों का ध्यान रखिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching. Bye bye.